So very good evening to everyone. एक दिन मैंने happiness पे चर्चा की थी, खुशी पे। आज फिर से happiness पे चर्चा करेंगे। मुझे कुछ मिला था तो मैंने सोचा उस पर एक वीडियो बनाता हूँ। <clears throat> हमारे लिए खुश रहना एक चैलेंज है, क्योंकि ये, ये सिस्टम हमें खुश रहने देना चाहता ही नहीं है। ये चाहता ही नहीं है कि हम खुश रहें। <clears throat> ये तो चाहता है जैसे भी हो हमारा मतलब हमको परेशान किया जाए, या हमें पता नहीं ये शायद हमारा टेस्ट लेता रहता है, कुछ ऐसा हमें प्रतीत हो रहा है, या पता नहीं ये क्या चाह रहा है। ये बड़ी मुश्किल है निकालना कि सिस्टम क्या चाह रहा है, <clears throat> क्योंकि ये कंक्लूसिव नहीं हो सकता, इसलिए पता नहीं है क्या चाह रहा है। खैर खैर <clears throat> हम इस बारे में चर्चा करते हैं कि आखिर हम happiness कैसे ला सकते हैं, हम जीवन में खुशियाँ कहाँ से लाएं। जब हमारे चारों तरफ निगेटिविटी ही भरी हुई हो तो वैसे में पॉजिटिविटी लाना it's very difficult, you know, it's it's a job. तो उन्होंने चार chemicals के बारे में वहाँ कुछ बता रहे थे, <clears throat> मैंने एक जगह देखा, इसमें डोपामीन, ऑक्सीटोसिन, सेरोटोनिन और एंडोपिरिन, चार इन्होंने chemicals बताए हैं और मुझे काफ़ी प्रैक्टिकल लगा, तो मैंने सोचा क्यों ना आपसे कुछ शेयर किया जाए इस बारे में <clears throat> कि ये चार chemicals जो हैं ये हमें खुश रहने में मदद कर सकते हैं। ये सब दिमाग से निकलते हैं, आप जानते हैं, ऑक्सीटोसिन, डोपामीन, सेरोटोनिन और <clears throat> एंडोपायरिन, <clears throat> ये सब हॉर्मोन्स हैं, ठीक है, या chemicals हैं, केमिकल रेगुलेटर्स हैं जो कि हमारी बॉडी की happiness को या हमको रेगुलेट करते हैं एक तरीके से। जैसे आप देखेंगे कभी-कभी आप बड़े खुश रहते हैं, ठीक है, तो <clears throat> बहुत बढ़िया खुश हैं, कुछ अब तो डोपामीन निकल रहा है, तो ये सारी की सारी बॉडी जो है <clears throat> ये केमिकल से चल रही है और इसमें सब कुछ केमिकल से ही हो रहा है। <clears throat> तो देखिए सबसे पहले डोपामीन क्या करता है। जैसे मान लीजिए आप खुश नहीं हैं तो आप अपनी खुशी के लिए क्या कर सकते हैं, इन chemicals को कैसे रिलीज़ कर सकते हैं बॉडी में, ठीक है। <clears throat> ये उसका भी एक मेथड है कि आप मान लीजिए आप उदास हैं, you are not very happy, so how to be happy, you know, so these chemicals can make you happy, so how to release these chemicals, that is the point is. Okay, suppose dopamine, it is saying it's the reward chemical. When you, when there is sense of achieving something, I have achieved something, you know, this is what I have achieved by doing something. Suppose <clears throat> you have completed a task, okay, you are doing some activity, you win something, okay, आपने कोई चीज़ जीता, कुछ करा, तो आपके में डोपामीन निकलेगा, आपको खुशी होगी। ईटिंग फूड भी उसमें दिया हुआ है। देखिए अब ईटिंग फूड में कैसे खुशी हो सकती है, how can you be happy while eating your food, that's a good question. और मैं बताता हूँ, मैं ही सबसे खुश रहता हूँ इसमें।
आ, मैं एक के साथ सज्जन के साथ खाना खाने बैठा था तो चिली पनीर मंगाया, तो मैंने चिली पनीर को खूब छोटा छोटा करके टुकड़े टुकड़ों में खाया। आराम से खाओ, relax while eating, you know, enjoy your food, I am telling you, it's very important. So उससे भी डोपामिन निकलता है। <clears throat> छोटी छोटी खुशियों में, जीत में आप खुशी हासिल करिए। छोटे छोटे टास्क लीजिए, वो पूरा किया। मान लीजिए बहुत छोटी सी चीज़ है घर में, मैं आज अपने रूम को साफ़ करूँगी, मैं देखूँगी थोड़ी देर में कितनी इतना साफ़ हुआ। So by completing these small task, you know, we can be happy. So the point is, it is going to release dopamine and you will be happy. Similarly oxytocin is the love hormone. किसी छोटे बच्चे को पकड़ के गोदी में झुलाओ, अच्छा लगता है। किसी बच्चे, छोटे बच्चे की तरफ देखो, आपको अच्छा लगेगा। आप थोड़ी देर के सब कुछ भूल जाते हो। क्यों? बिकॉज उसकी जो वाइब्स हैं, जो एनर्जीज़ हैं, वो अच्छी है, ठीक है। उसके अंदर कोई सोच नहीं है, उसके माइंड में कुछ कूड़ा नहीं भरा हुआ है तुम्हारे जैसे। इसलिए उसको खिलाओ, किसी डॉगी को खिलाओ, डॉगी भी इनोसेंट होता है, डॉगी को घुमा लाओ, ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं। किसी का हाथ पकड़ के घूमो, हग करो, तो ऐसी चीज़ें करोगे तो आपको क्या होगा, आपको ऑक्सीटोसिन रिलीज़ होगा और आपको अच्छा लगेगा। सिमिलरली सेरोटोनिन ये कह रहा है दी मूड स्टेबलाइजर। अब जैसे ये थोड़ी सी वो है, ये थोड़ा प्रैक्टिकल चीज़ है। आप एक्सरसाइजेस करो, मेडिटेशन करो, स्विमिंग करो, साइकिलिंग करो, so you will be releasing serotonin. Okay, तो सेरोटोनिन क्या है? It is the mood stabiliser. Mood ख़राब है, बार बार मूड ख़राब हो जाता है, जाके जाओ घर में मम्मी गुस्सा हो रही है, जाओ साइकिल चला के आओ। <clears throat> और मैं बता रहा हूँ आजकल के बच्चे मोबाइल में ज़्यादा बैठते हैं। हम लोग थे, हम लोग का क्रिकेट खेलते थे शाम को या फुटबॉल खेलते थे, और इतना ज़बरदस्त होता था जैसे भारत पाकिस्तान का मैच हो, बहुत जान लगा के खेलते थे। अब आजकल के बच्चों में वो बात ही नहीं रह गई, पता नहीं क्या हम लोग मतलब, और वी इंजॉय इट. और आप देखिए, आप घर से निकले, आपका मम्मी ने आपका, आपका मूड ऑफ कर रखा है, मान लीजिए किसी बात बहस हो गई, आप गए खेलने, आपका मूड चेंज हो जाता है। So that is because of serotonin, you know. लेकिन वहाँ पर हम उस चीज़ को नहीं देखते क्योंकि माइंड हमारा दूसरी तरफ डेविएट हो जाता है और हम खेलने लगते हैं, हम उसमें उलझ जाते हैं और उसमें हमें अच्छा भी लगता है। सो द पॉइंट इज़, ये सेरोटोनिन की वजह से इससे हमें खुशी मिलती है। वहाँ पे मान लो हम जीत गए तो जैसे डोपामिन भी निकलने लगा, ठीक है, बैठे मस्ती में, ठीक है। So this is how you can do it. तो मूड चेंज हो जाता है। So that's why it is saying mood stabiliser. <clears throat> तो वो आप अपनी कॉमन सेंस से भी कर सकते हो कि साहब घर के अंदर यहाँ पे समस्या आ रही, चलो थोड़ी देर पार्क में बैठ जाते हैं, आज बहुत दिनों से कहीं गए नहीं है, वहाँ घूम आते हैं। सपोज अभी मैं बहुत दिनों से कहीं नहीं गया था, बहुत महीने हो गए थे, तो मैं मॉल गया था, I was happy, okay, I enjoyed it. और वो कुछ नहीं, मैं रोज़ पंद्रह रुपये के बाल कटाता हूँ, उसने मैंने छः सौ रुपये के बाल ही कटवा दिए, क्योंकि मैंने कहा लाओ चेंज हो जाएगा, just, just for a change I am telling you, वो रिवॉर्ड केमिकल में जाएगा <laughs> because you enjoyed it. Okay, so it, it is serotonin the mood stabiliser. Actually ये सब ऐसा नहीं है कि अलग अलग काम करते हैं, they work in you know coordination. ऐसा नहीं है कि ब्रेन के हिस्से एक अलग है, सेरोटोनिन अब निकलेगा, अब डोपामिन निकलेगा, ऐसा नहीं होता है। They work, work together. Endopyrine, अब ज़्यादा दर्द ज़्यादा हो रहा है, ब्रेकअप हो गया, तो एम मुन्ना भाई एम बी बी एस देख ली, कॉमेडी फिल्म देख ली, किसी अच्छी कोई कॉमेडी देख ली, चार्ली चैपलिन देख ली, या वो जो क्या है वो that person I am forgetting his name, जो हमारे बहुत मिस्टर बीन, मिस्टर बीन देख लिया।
ठीक है। <clears throat> अब वो कह रहा है कुछ एसेंशियल ऑयल लगा सकते हैं। ऑयल का तो बहुत इंपॉर्टेंस है, आपके चक्रों को जागृत करने में भी ये काफ़ी हेल्प करता है, ठीक है। <clears throat> कॉमेडी देख लो, चॉकलेट खा लो, एक्सरसाइज कर लो। So this is actually going to relieve your pain and things. So these chemicals are actually responsible for your happiness, you know, कि माइंड में <clears throat> या ब्रेन में जो केमिकल्स निकल रहे हैं, माइंड में तो नहीं निकलते होंगे, ब्रेन ही में निकलते हैं ये, ठीक है। तो ये कैसे मूड को स्टेबलाइज करते हैं, तो इन चीज़ों को आप करके, ठीक है, कि रिवॉर्ड केमिकल और लव हार्मोन और मूड स्टेबलाइजर्स और pain killers, you can simultaneously use them, you know, and it is going to help you out in gaining your happiness. अब थोड़ा बहुत तो लॉजिकल लगाना ही पड़ेगा ना हर चीज़ में, दिमाग लगाना ही पड़ता है कि हाँ भाई ऐसे हैप्पीनेस मिल रही है तो ऐसे कर लो। मान लो कोई आदमी हर समय काटने को दौड़ता है तो उसे दूरी भागो तो ठीक ही है ना, दैट इज़ लॉजिकल बनता है कि हाँ वो आदमी के पास जब भी जाओ दर्द ही देता है, उसके पास दर्द बहुत ज़्यादा है, कड़वी बात करेगा, टॉन्ट मारेगा। So if he somebody is spontaneously doing it तो नेचुरली एक आदमी के पास कॉमन सेंस होता है, कहता है इधर से यार ज़्यादा परेशानी है, थोड़ा उधर को चलते हैं। So that is logical. Okay, <clears throat> so happiness actually is a state of mind naturally, and it comes from these chemicals only. But you, you, you should be smart enough to know, you know, how I can gain my happiness. Okay, that is also up to you to, to quite a bit extent, you know. Okay, thank you. <clears throat>